नमस्कार मित्रों, हमारे Yograj Bhati चैनल में आपका फिर से आज स्वागत है। आज हम आपको इस यंत्र जो आप देख रहे हैं इसके बारे में बात करते हैं, इसके समझाएंगे। इस यंत्र को सिद्ध करने पर आपके घर में लक्ष्मी माँ की कृपा से धन धान्य की कोई कमी नहीं रहेगी। तो आज हम बताते हैं कि इस जो यंत्र को देख रहे हैं आप, इसको ताम्रपत्र पर गुदवा लें। ताम्रपत्र पर गुदवाने के बाद आप इसको उस मंदिर में रख दें जहां पर आप भगवान की आरती करते हैं, जहां पर आपने मंदिर में तस्वीर भगवान को स्थापित कर रखा, वहां पर ताम्रपत्र पर गुदवा के इसको रख दें। अब इसको सुबह उठने के बाद आप सूर्योदय से पहले उठें और स्नान आदि करके बिल्कुल स्वच्छ होकर के और स्नान करके शौच क्रिया से निवृत्त होके आप इस यंत्र को केसर युक्त चंदन से लेप करके इसका पूजन करें और ओम श्री हिंग कली लक्ष्मी देवाय नमः इस मंत्र का प्रतिदिन 20 बार जप करें। आपको खुद ही देखो धीरे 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 किस प्रकार से लक्ष्मी माँ की कृपा आप पर बनी रहती है। इस यंत्र को ध्यान रखें, ताम्रपत्र पर गुदवाकर चंदन से, केसर युक्त चंदन से इसका लेप करके इसको पूजन करें और सूर्य निकलने से पहले स्नान करके ओम श्री हिंग कलिंग लक्ष्मी देवाय नमः इस मंत्र की 20 माला प्रतिदिन जाप करनी है। फिर आप देखिए माँ भगवती की कृपा से आपके घर में धन धान्य की कोई कमी नहीं रहेगी। लक्ष्मी माँ आप पर अपनी कृपा बनाए रखेंगी और आप पर इतना आशीर्वाद रहेगा कि लक्ष्मी जी की कृपा से आप पर धन की कोई कमी नहीं रहेगी। जो धन आपका व्यर्थ ही फिजूल में खर्च होता वो होना बंद हो जाएगा, आप पे पैसा इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। तो इस यंत्र को जरूरी सिद्ध करें और अपने हर एक प्रत्येक भाई बहन से निवेदन है कि इस यंत्र को ताम्रपत्र पर गुदवा कर अपने घर में स्थापित कर लें और जो विधि मैंने बताई है उस प्रकार से इसको सिद्ध करते रहें और बीस मंत्र, 20 बार मंत्र का जाप करते रहें। और इसी प्रकार की ज्ञान की और यंत्रों की तरह तरह की अनोखी वीडियो देखने के लिए और सुनने के लिए हमारे YouTube channel Yograj Bhati को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसी ही वीडियो आपको मिलती रहेंगी। नमस्कार, जय राम जी की।